नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल पे हमने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताये था कि किस प्रकार आप SAS, NAS सेंबल पर को एक्सेस कर सकते हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप हमारे दिये गए लिंक पर क्लिक करके हमारे उन वीडियो को देख सकते हैं और सभी सेंबल पेपर जो MCD के दोवारा बच्चों के लिए अपलप कराए गए हैं कक्षा 3 और 5 के लिए वो आसानी से देख सकते हैं आज हम आपको अपने इस वीडियो में कक्षा 5 का सेंबल पेपर 1 सॉल्व करके दिखाएंगे किसी भी पेपर को सॉल्व करने से पहले उसमें दिये गए निर्देशों को हमें ध्यान पूर्वक पढ़ना चाहिए जैसा कि इस पेपर में दिया गया है नोट सभी परशन एक एक अंक वाले हैं यानि जो आपका यह पेपर है इसमें सभी परशनों के समान उत अंक मिलेंगे सभी परशनों के लिए आपको एक अंक दिये जाएंगे और इसमें एक नई बात और एक है कि आपके जो भी पेपर होते हैं उसमें आप प्रशनों के उत्तर स्वेम लिखते हैं लेकिन इसमें आपको चार आप्शन दिये गए हैं हर प्रशन के और उसमें आप्शन नमर एक, दो, तीन और चार दे गए हैं और आपको example में दिखाए भी गया है उसाब सुपर आप देखेंगे कि उधारन एक, दो, तीन, चार option मेंसे जैसे इनोंने तीन को हमारा answer देना है तो तीन को हमें circle करना है ऐसे तो आपको जो paper दिया जाएगा वो भी इसी परकार को होगा आपको उसमें जो option दिये गए होते है चार, इन चारो option मेंसे सही उत्तर वाले option को आपको ऐसे circle करके भरना है तो इस बात का जरूर ध्यान रखें चलिए हम शुरू करते हैं अपना कक्षा 5 का अभ्यास paper सबसे पहले एक पैसिस दिया चोटा सा इसको हम ध्यान पूर्वक पढ़ेंगे व्रिक्षरोपन के सबसे सामानी और द्योशों मेंसे एक वनो को बढ़ावा देना है प्रित्वी का पारिसेतिक तंतुलन बनाए रखने के लिए वन अत्यंत महत्पूर है हमारे गिरह का एक परमुक हिस्सा जंगलों से ढखा हुआ है और ध्योगिक यूग के आरम के बाद से ही वन त्रिव गती से काटे जा रहे हैं विक्श सभाविक रूप से विक्शित होते हैं लेकिन वनों की कटाई के कारण होने वाले नुकसान के भरपाई के लिए हमें अपनी और से अपना योगदान देना जरूरी है इसी प्रियोजन के लिए व्रिक्षार ओपन किया जाता है व्रिक्षार ओपन की मदद से पेट तेजी से उगाई जा सकते हैं अब हमने इस पैसिस को पढ़ने के बाद जो नीचे कोशन दिये गए हैं इन कोशन का सीक्वेंज भी वही रहेगा जिससे आप सूपर पैसिस दिया गया है पहला प्रिस्टन है वनों की कठाई का मुख्य कारण क्या है तो जैसा कि हमने उपर पढ़ा है कि उपर अध्योगी करण के वारें बताया गया है अध्योगी करण यानि कि फैक्ट्रियां लगाई गई है नई नी टेक्निल्विस के इस्तेमाल हुआ है और इन फैक्ट्रियों को लगाने के लिए हमारे जंगलों को काटा गया है तो इसका अंसर होगा हमारा ऑप्शन वन तो देखिए वन को मैंने ब्लू किलर से मार्क कर रखा है इसको हम आसक टिक भी कर सकते हैं तो पहले का अंसर होगा चाहना हमारा होगा ज़ुग प्रशन दोपर आते हैं निम लिखित में से त्रिव का विलुम क्या होगा त्रिव का विलुम अप्षन दिये हैं हमारा एक भागना ऑप्षन टू तेज अप्षन थी मन्द या ओफ्षन फ़ूर गती तो आपको पता अब हमारा तीसरा प्रशन आता है व्रिक्षार ओपन का क्या आर्थ है व्रिक्षार ओपन का आर्थ यह आपको पता ही होगा कि व्रिक्ष लगाना तो यह बहुत यह आसान सा प्रशन होगा जिसका जवाँ हमारे कक्षा 5 के सभी बच्चे आसानी से दे देंगे तो हमारा इसक व्रिक्ष जलाना या इसमें से कोई नहीं तो जैसा कि हमने आपको भी बताया है कि व्रिक्ष रोपन का अर्थ होता है व्रिक्ष लगाना कोश्चन नमर चार है कौन सा शब्ड प्रित्वी का प्रियाबाची शब्ड नहीं है बच्चो ध्यान रखिए कोश्चन को आप ध्यान प्रोग पड़ें यहाँ पूचा है नहीं है तो कुछ बच्चे जलवाजी में क्या करते हैं नहीं को छोड़ पढ़ना भूल जाते हैं और गलत ऑप्षन का चैन कर लेते हैं तो आपको जैसा पता ही है कि प्रित्वी के कई प्रियावाजी होते हैं जिसमें से धरा, वसुंदरा, धर्ती यह हमारे तीनों प्रित्वी के प्रियावाजी है जलज हमारा प्रित्वी के प्रियावाजी नहीं है तो इसका ऑप्षन होगा हमारा चार अगला प्रशन पर आते हैं अगला प्रशन है पांच वनो की अधिक कटाई से क्या हनुट आती है तो नम्मर वन है उप्षन हमारा वाई परदूशन बिल्कुल होता है नम्मर दो उप्षन है बरसात कम होती है हमारे वातवरन पसर पढ़ता है बिल्कुल सही बात है option 3 है का और खा दोनों सही मतलब जो हमने उपर option एक और दो पड़ा है वो दोनों सही है option 4 केवल एक ही सही है तो देखिए वनों की कटाई मतलब पेड़ों के काटने से हमारे वाता परने भी परवा पड़ता है और जो बारिश होती है उस पर भी असर पड़ता है तो हमारे दोनों option सही हो जाएंगे यानि हमारा option 3 सही होगा का और खा दोनों सही तो हम 3 वालों को सरकल कर देंगे अब अगला परशन आता है हमारा परशन 6 इसमें भी हमारे सबसे पहले पैसीज है तो पैसीज को हम पढ़ेंगे पहले ध्यान से शाम का समय था आंधी और तेज बरशाद बंध होने के बाद मनिश तेज कदमों से घर की और चल दिया जब वे घर के पास वाली सड़क पर पहुँचा तो उसने देखा कि एक पेड आंधी के कारण तोट कर सड़क पर गिया है उसने तोटे हुए पेड पर एक नजर डाली और घर की और चल दिया घर आने के बाद हाथ मूध होकर राजगा खाना खाया ही था कि बिजली चली गई चारों तरफ अंधकार हो गया मनीश ने लालटेन जलाई अजानक उसे ध्यान आया कि सड़क पर गिरे हुए पेड से अंधेरे के कारण कोई दुरगट न हो सकती है कुछ सोचकर वह लालटेन लेकर उस तूटे हुए पेड के पास पहुँच गिया और लालटेन को उस तूटे हुए पेड पर लड़का दिया अब लालटेन के परकास में तूटा हुआ पेड कुछ नजर आने लगा मनीश के चेहरे पर संतोस था देखिए इसमें बहुत अच्छी बात बताई गई इससे आपको भी सीख लेनी चाहिए कि मनीश ने अपना एक करतबे निभाया है समाज के परती उसने दूसरे लोगों के बारे में भी सोचा है कि अगर वो पेड सड़क पर गिरा हुआ तो उससे दुरगट ना हो सकती है बहुत अच्छी बात है आप सभी को भी ऐसे विचार रखने चाहिए चली अब परशन पर आते हैं परशन से हमारा मौसम कैसा था तो हम असानी से बता सकते हैं कि तेज दूप थी नहीं बिल्कुल नहीं आंदी और तेज बरसात हो रही थी ये सही है आगे पड़ते हैं बर्फ गिर रही थी या उप्शन 4 होगा उप्युक्त में से कोई नहीं तो आपको पता ही है कि तेज बरसात और आंदी थी हो रही थी तो उप्शन 2 हमारा सही हो जाएगा इस कोशन का उप्शन 2 नेक्स कोशन है हमारा 7 पेड के टूटने का क्या गरनता हमें पता है कि आंदी आ रही थी इस बरसात हो रही थी इसलिए पेड गुड़ गिया था तो आप्शन हमारा 1 बिलकुल सही हो जाएगा अब नेक्स कोशन पर आते हम आप्शन कोशन नमर 8 पे अंदकार का विलोम क्या होगा विलोम बताना है मैं अंदकार का तो रात्री, शाम, जलज या परकाश तो अंदकार का विलोम आप सभी को पता है क्या होता है परकाश, उजाला अप्शन 4 सही होगा क्वेशन नमर 9 पे आते हैं मनी इसने टूटे हुए पेट पर लाल टेन क्यों लड़का दी ये भी हमने अभी उपर समझा है कि उसने लाल टेन क्यों लड़काई थी ताकि कोई दुरगटना न हो जाए तो देखते हैं उप्शन में है या नहीं हाँ पहला उप्शन ही हमें दिया हुआ है ताकि कोई दुरगटना न हो जाए नमर दो उप्शन देवाली थी नमर तीन पढ़ने के लिए नमर फूर खेलने के लिए तो उप्शन एक हमारा बिल्कुल सही है ताकि कोई दुरगटना न हो जाए बच्चों ये नहीं कि पहला उप्शन हमारा सही है तो उस पर टिकल आगे आगे बढ़ जाएं, बिल्कुल नहीं, हमें पूरा परशन पढ़ना चाहिए, तो हमारा इसका आंसर होगा, ताक कि कोई दुरगटना ना हो जाए, option एक बिल्कुल से होगा, अगले परशन पर आते हैं, दस पे, निन में से कौन सा शब्द पेड़ का परियावाची नहीं है, परियावाची नहीं है, यहाँ पे भी हमें ध्यान रखना है, कि हमें नहीं पे बिल्कुल ध्यान देना है, नहीं पढ़ना ना भूलें, तो option एक है, पौधा, बिल्कुल है, यह तो पेड़ का परियावाची, जाड़े यह भी है, टेहनी, यह भी ह चौत्वा उप्शन है टायर, तो भाई टायर तो पेड़ से कोई लेना देना नहीं टायर का, तो हमारा उप्शन चार से ही होगा इसका, कि पेड़ का परिवाची उप्शन फोर होगा, कि नहीं है टायर, अगले प्रशन पर आते हैं हमारा, अगला हमारा प्रशन है ताज महल के बारे में चलिए देखते हैं चित्र को ध्यान पुर्वक्त देखना है फिर हमें उत्तर देना है तो हमारा ये चित्र है ताज महल का सब को पता ही होगा तो इस अमारत का नाम आपको पता ही है आप्शन दिया है वैसे हवा महल, ताज महल, जल महल, श्वेट महल तो हमारा अंसर क्या होगा ताज महल अगले परशन पाते हैं बारा पे इसके आसपास कितनी मिनारे हैं तो आपको दिख रहा होगा इसके आसपास हमारी कुल कितनी मिनारे हैं गिल लेते हैं एक दो तीन चार तो टोटल हमारी चार मिनारे हैं तो आप्शन हमारा चार सही होगा अगले परशंट आते हम ताज महल बहुत सुंदर इमारत है इस वाक्य में सुंदर शब्द क्या है तो सुंदर शब्द संग्या है सरवनाम है विशिशन है किरिया है तो जो शब्द संग्या ये सरवनाम की विशिश्टा बताता है तो ताज महल कैसा है सुंदर है, तो ताजमेल तो हमारा संगे शब्द है, तो सुंदर उसकी विशिष्ट है, तो हमारा इसका उप्षन थर्ड से होगा विशिष्ट है अगला परशन है चौदा, इस इमारत के पत्थर का रंग, तो आपको पता हो ताजमेल अगर आपने खुद देखा होगा या टीवी में या आपने तस्वीरों में देखा होगा क्योंकि यह हमारा पीडियाफ तो ब्लैक एंड वाइट में है तो इसमें आपको कलर वाइट ही दिख रहा है और वैसे हमारा ताज महल भी सफेद ही रंगा होता है तो इसके पत्थर का रंग सफेद होता है परशन पंदरह पे महल एक डैश है मतलब हम इस डैश में भरना है क्या आएगा संग्या है, किरिया है, विशिशन अलंकार जैसे कि अभी हमने आपको उपर बताये था विशिशन के बारे में कि ताज महल एक संग्या शब्द है तो ये महल क्या है हमारे लिए एक संग्या शब्द है किसी वक्ति वस्तू स्थान के नाम को हम संग्या कहते हैं अगले प्रशन पाते हैं हमारा साँ में एक छोटा सा पैसि ज़ुर है फरशन सोला में कहेलते समय मीनम अचानक कहीं गायब हो जाती है उसके माता पिता प 동안 से माता प्रशीन का मुऊden मुख में मीनक की का वुटा क्र Hij देते हैं और उसके पीछे-पीछे चलते हैं प कुझे को मिनक का फ्रोग देकर क्यों भीजा तो यह आपने टीवी में कई वार देखा होगा या कई फिल्मों में जो आप देखते होंगी या कई बच्चों के शोवाते कार्टून सोउस में कुझे की मदद ले जाती खोजने के लिए क्योंकि खुट्टे की सुम्ले की शक्ती हम इंसानों के मुगाबले बहुत ही ज़्यादा होती है तो पहला option है कुट्टा मीनम को जानता था बिल्कुल ने पुलिस का कुट्टा था कैसे जानता उसे option two है कुट्टे को मीनक की फ्रोग पसंद है ये भिनाई होगा कि अप्शन तीन है कुट्टा मीनम को उसके फ्रॉक के उपस्थित गंद के कारण ढूंड पाएगा और उप्शन चार है उसको कुट्टा उस जगह जानता था जहां मीनम खोई ती नहीं क्योंकि फ्रॉक दी गई थी वो गंद के लिए दी गई थी ताकि उसको स्मेल करते हो आगे बढ़ सके तो आप्शन तीन से ही होगा हमारा कि कुट्टा मीनम को उसके फ्रॉक में उपस्थित गंद के गारण ढूंड पाएगा अगला कोशन आता है कोशन सत्रा हमारा बच्चे गली में दिखाए जा रहे साप के खेल का अनन ले रहे हैं सपेरा इस परकार नाच दिखा कर बच्चों का मज़रंजर करता है क्या सचमु साप नाचता है या आपने भी देखा होगा अगर आपके आसपरोस में कभी सपेरा आया होगा तो आपने देखा होगा वो मालिक के कहने पर नाचता है option 3 है वो है बस बीन की हिलने के साथ से हिलता है option 4 है उसे नाच नाचा लगता है तो इसमें से क्या हो सकता है आप सोचिए थोड़ा जातर का मानना यह है कि वो बीन की क्योंकि हम dance या नाच करते हैं उसकी धमदम या बीट सुनके नासते हैं लेकि साप के साथ ऐसा नहीं होता है वो आपने देखा होगा जब सपेरा बीन बजा रहा होता है तो उस बीन को हिलाता भी रहता है इधर से उधर दाएं से बाएं उपर से नीचे और आपने सही से देखा होगा तो साप उस बीन के जहाँ जहाँ हिलता है जिस दिशाम जाता है उसे साप अपनी करने हिलानी कोशिश करता है तो इसका उप्शन हमारा तीन सही होगा वह बस बीस के बीन के हिलने के साथ साथ हिलता है तो उप्शन तीन हमारा सही होगा इसको हम सरकल कर देंगे कोशन अठारा है अगला हमारा नेंड में से किस से निजात पाने के लिए स्कूलों में आरेन की गोलियां बाटी जाती है आपको पता है कि हमारे स्कूल में बुद्वार के दिन आरेन की गोलियां अलबनेडाजोल की गोलियां भी समय समय पर दे जाती हैं कई तो इस में हमें बताए गए आरेन की गोलियां किस लिख खाते हैं तो केड़े से बचने के लिए नहीं इसमें तो हमें अलबेंडा जोल मिलता है मैं स्कूल में option 2 है तीसार में वह नहीं option 3 है एनेमिया से बचने के लिए option 4 है बुखार तो इसमें हमारा option 3 से होगा एनेमिया एनेमिया iron की कमी से होता है इसमें हमारे शेरीर में खोन की कमी हो जाती है इसकी पूर्ती के लिए हमें iron की गोलियां बाटे जाती है अगला प्रशन है 19, मुकुन ने आज अलू गोबी की सबजी खाई, खाना खाते समय उसकी आँखों से पानिया नहीं लगा, ऐसा क्यों हुआ, आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ होगा, कि आपको खाना खा रहेंगे घर में, या कहीं भार, तो आपको एकदम से नाकसांक से पान अधिक थी, तो आपके विचार से क्या सकता है, हाँ जी, बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं, कि आलू गोबी में मिर्ची अधिक थी, मिर्ची अधिक होती है तो, हमारे आपको पता ही है कि हमारे जीप पे जलन मसन लग जाती है, और ज्यादा बहुत ज्यादा हम स्पैसी खा जिलन पैदा कर देता जिसके बाद हमारे जीप पे जिलन होने लग जाती है उसके बाद हमारे शरीर अब उससे बचने के लिए डिफेंस में चला जाता है लड़ने के लिए उससे इसके बाद शरीर के जो शरीर के भार से हमारे वो निकलने कोशिश करता है उसका मेरिकल को नि अगला परशन है 20 ये आप बहुत अच्छा कोशन है इसके आपको पता भी होगा मिड़े मिल स्कूल में गेहूं चावल से खाना बाटा जाता है आपको पता है कि आपके स्कूल में मिड्डे मिल दिया जाता है लंज के समय में आपको अलग-अलग दिन अलग-अलग खाना दिया जाता है कभी छोले चावल, कभी दाल चावल, कभी हलुआ चने, कभी अलुपूरी, कभी राजमा चावल, अलग-अलग दिन आपको अलग-अ इसका अंसर हमारा होगा बच्चों में कोपोशन को दूर करने गले क्योंकि देखिए हम घर पे बच्चे पूरी डाइट हम नहीं लेते हैं और हमारे स्कूल का डाइट मिड़े मिल का डाइट ऐसा मनाया गया है कि इसमें हर तरह के विटामिन प्रोटीन का ध्यान रखा गया है हमारे शरीर कमजोर नहों इसके पूर्ती के लिए कोपोशन से बचाने के लिए ये स्कीम चलाई जा रही है तो इसका अंसर हमारा चार से होगा कि बच्चों में कोपोशन को दूर करने के लिए कुलविंदर को बहुत तेज सर्दी हो गई उसने ठंड के इलाज के लिए रखा वा सिरफ पी लिया उससे इसका स्वाद अजीब लगा उल्टी हो गई ऐसा क्यों हुआ देखिए इसमें ध्यान से परशन पढ़ेंगे कि इसको ठंड लगी और उसने घर में रखावा सिरफ पी लिया अब सिरफ उससे पता होगा भी सर्दी जुकाम का इसलिए कि पी लिया पहली बात तो हमें कोई भी दवाई बिना डॉक्टर की सलाके नहीं लेनी चाहिए कोई भी दवाई घर में रखावी दवाई हमें डॉक्टर की सलाके बिलकुल नहीं लेनी चाहिए नुक्सान फायदे की जिए हमें उसका नुक्सान होगा जैसे कुलविंदर को हुआ कि उसने रखा उसे पता था पता होगा कि भाई हमारा ये सर्दी जुकाम का तो पी लेता हूँ लेकिन हमें पीते समय या कोई गोली हम खाते हैं तो उसको सबसे पहले उसमें हमें उसकी डेट चेक करनी चाहिए आपको पढ़ा भी होगा आपने कक्षा चार में गनित में कि हर उत्पात के ओपर जो भी पैकिंग वाली चीज़े होती हैं सबके पर उसकी एमनेफ्टी डेट और एक्सपायर डेट होती है कि कब वो चीज बनी और वो कब चीज एक्सपायर हो जाएगी तो उसने एक्सपायर डेट नहीं देखी होगी और कोई भी चीज हो खाने पीने की या दवाई उसके अगर एक्सपायर डेट खतम हो जाती है यानि उसके बाद उसको हम परियोग करते हैं तो हमारे लिए जान लेवा घातक सिद हो सकता है उसका साइड इफेक्ट हो सकता है जैसा कि कुलविंदर के साथ हुआ तो इसका option हम पढ़ते हैं पहला option है syrup के उपयोग की तारिक समाप्थ हो गई syrup कड़वा है syrup से बदववा आती है कुलविंदर का पेड़ खराब है तो कुछ बच्चे सोचेंगे syrup कड़वा है इसलिए उसने को उल्टियान लगे कड़वा तो अब तो कई flavor वाले syrup भी आते हैं जो बच्चों को अच्छा लगते हैं तो इसे option नहीं हो सकता है बदवू आना तो अगर flavor अच्छा होगा तो बदवू नहीं आएगी या कुलविंदर के पेड़ खराबता है दीपक ने मुंग धुली डाल अंकुरित की लेकिन दो दिन बाद भी डाल अंकुरित नहीं हुए ऐसा क्यों होगा option पढ़ते हैं डाल अधिकमात्रा में थी डाल को अंकुरित होने में चार दिन लगेंगे केवल साबुद डाल अंकुरित होती है मुंग की डाल अंकुरित नहीं होती तो इसका option हमारा तीन सही होगा कि केवल साबुद डाल अंकुरित होती है क्योंकि दुली डाल थी इसलिए अंकुरित नहीं होगी परशन 23 पर आते हैं यह चित्र देखिए इसमें आपको पिर्थवी का चित्र दिखाया गया है उसके पर एक चोटा सा पोधा है उसमें पानी डालते हो दिखाया गया है तो इस चित्र को देखकर आपको क्या समझ में आरा है बच्चो चलिए option पढ़ते हैं पोधों के लिए लगड़ा है कि पौधों के लिए पानी क्यापशक्ता होती है पेड़ पौधों को हमें समय समय पर पानी देना चाहिए तब ही वो आगे बढ़ सकते हैं चलिए अगले परशन पर आते हैं 24 परशन है हमारा एक ट्रेकिंग कैम्प में सभी को होट चॉकलेट मिल्क परोसा गया सक क्यों क्या गया होगा तो ऑप्शन वन है सर्दी दूर करने के लिए ऑप्शन टू है पेड़ भरने के लिए ऑप्शन थ्री है नदी पार करने के तो ट्रेकिंग के दुदरान हो सकता है पारे इलाका हो ठंड होती है आपको पता है यह पारे इलाका में तो सर्दी दूर करने के लिए ऑप्शन एक सही होगा अगला परशन आते हैं इसमें भी चित्र को हमें देखना है इसमें आपको देखना है यह फातिमा जहां खड़ी ये south तो हमारी इसके साब से आप देखिए उसकी फातिमा जहां खड़ी है वहां ठीक से ठीक पूरव दिशा में क्या दर्शाता है तो east हमारा इस दिशा में है फातिमा के जा तो यहां पर क्या दिख रहा है हमे एक पहाड़ है और एक सूरज तो option देखते हैं सूरिय और परवत चांद और पौधे पौधे तो है नहीं यहां पे खेत और पानी बिल्कुल नहीं है फूल और पहाड़ तो पहाड़ तो लेकिन फूल नहीं तो हमारा option एक सही होगा यहां सूरज और परवत है चलिए अगले परशन पाते हैं परशन नमबर 26 पर 26 परशन है हमारा सुनीता ने अंतरिक्ष में हाथ मूँ धोरने के लिए तैरते हुए बुले को पकड़ कर खपड़े को गीला किया सुनीता ने ऐसा क्यों किया होगा आपने अगर वीडियो देखी होगी सुनीता विलियम्स की उन्होंने अंतरिक्ष से शेयर करी थी तो उसमें आपको पता है कि अंतरिक्ष में गुर्तवा कर्शन बल नहीं होता है जिसके कारण सभी चीजे वहाँ पे तैरते हुई दिखती हैं चाहे इंसान हो चाहे कोई वस्तू हो सब हवा में तैरते हुए दिखते हैं तो ऐसा क्यों हो वाँ जो उसने खपड़े को गिला किया एक बुलबुले से सुनीता ने तो उप्षन एक है क्योंकि ऐसा करना अच्छा लगता है उप्षन दो है बुलबुले बहुत हलके होते हैं उप्षन तीन है क्योंकि अंत्रिक्स में सब कुस तैरता है उप्षन चाहर है पानी के बुलबुले उड़ते हैं तो क्योंकि अंत्रिक्स में सब कुस तैरता है उप्षन तीन से ही होगा option एक है तेल खत्म हो गया है तेल जमीन के नीचे बहुत धिरे-धिरे बनता है तेल मशीन द्वारा बना जाता है अब सारा तेल इस्तमाल हो गया है तो इसका अंसर हो जाएगा तेल जमीन के नीचे धिरे-धिरे बहुत बनता है अगले प्रसंट पर आते हम लेहे में ताशी के घर का जातर हिसा लकड़ी का बना है यहां पर अधिकतर लकड़ी की घर क्यों बना जाता है क्योंकि आपको पता है कि ले बहुत ही ठंड़ा इलाका है तो क्योंकि लकड़ी के बने फर्स और ठंड छट ठंड से बचाते हैं ऑप्शन दो है क्योंकि यहां लकड़ी असन से प् question number next 29 है हमारा लकड़हारे ने आग सुलगा कर चूला जलाया लेकिन आग बुझा दी गई लकड़हारे ने अपने मूँ से हवा भर कर आग जलाई उसने फूग क्यों मारे होगी तो जब भी वे अपने अगर चूला कर भी जलाया होगा या देखा होगा तो फूग मारते हैं जोर जोर से तो ऐसा क्यों होता है तो उसके मूँ में आग थी बिल्गल नहीं उसके मूँ में हवा थी हवा तो थी हवा की नमी आग को बुझा देती है नहीं उससे तो आग जलाने की सोची फिर से option 4 है मूं से फूग मारने से ज्यादा हवा आग को मिलती है मतलब आग को जलने के लिए this option क्या estak reactions की आव सकता होती है और जब हम मूं से फूग मारते है तो उससे और ज्यादा option जल्दी मिल जाती जिससे आग जल जाती है तो option 4 सी होगा अगला परशन है तीस हमारा आप एक बैग ले जा रहे हैं जो सबजी के छिलको और समाल की हुई चाय से भरा है आप इस बैग को किस कुड़ेदान में फेकेंगे तो आप पता है कि आपको हमारे दो तरह के कुड़ेदान होता हैं एक नीला और एक हरा तो अभी साग सबजी वाले चीज़े होती हैं उसको हम हर एक कुड़ेदान में डालते हैं तो ऑप्शन दो सही होगा चलिए अब अगले परसुन पहते हैं गंडित के कुछ परसुन है हमारे कौशन नमर 31 अंजिना को एक कागज का कुछ पर कुछ जिब्बों में रंग भरने को कहा गया उसने दिये के चितर के अनुसार रंग भर दिये अब उस भरेवे रंगों के अनुसार भिन बताई है देखी यहाँ पर चितर में आपको थोड़ा हालका दिखराऊगा तो यहाँ पर टोटल हमारे 6 यह भरेवे हैं 6 और टोटल हमारे बॉक्स हैं कितने 1,2,3,4,5,5,10,15 तो कुल हमारे 15 हैं तो 15 और जिसमें से हमारे रंग किये वे हैं 6 तो हमारा भीन हो जाएगा 6 बटी 15 तो 6 बटी 15 उप्शन में कहा है हमारा यह रहा पंदर हमें से हमारे छे भाग कलर है तो पेपर में ऐसे कोशन जरूर आएंगे हो सकता है कि इसमें आपके छे के जगए दस हो जाएं पंदर के जगए बीस हो जाएं ये बद लेगा खाली तो भीन आप ध्यान रखे इस बात का कोशन 32 है मिनु अपनी छोटी बहन की अंगरी जी किताब पढ़ रही थी अचाने उसको ध्यान उनक्षरों को गुमाने पर गया कौन सा अक्षर क्या करते एक 180 डिगरी गुमाने पर भी वैसे ही रहेगी 180 डिगरी गुमाना है मैं मतलब माले अगर आप यहां है तो यहां साबको यहां आना है तो उसको हम वैसे गुमाएंगे तो वैसा ही रहेगा तो जे बिलकुल नहीं होगा के भी नहीं होगा उल्टा हो जाएगा बी भी नहीं होगा यह उल्टा हो जाएगा तो ओ तो हमारा चार से होगा, ओकों में एक स्वस्टी भी गुमा दें तो भी वो ऐसा ही दिखेगा, तो उप्शन चार से होगा, अगला प्रशन है हमारा, यह बहुत ही अच्छा प्रशन है, नीचे दे गए स्मार्ट चार्ट को ध्यान पुर्वक पढ़िए, एवं नीचे दिये गए पशन के बराबर है, तो यानि हम कह सकते हैं कि केरेट में हमारे कुल कितने बच्चे हैं, तोटल, पचास, पचास, सो, और फोटबॉल में हमारे हो जाएंगे, पचास, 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 तो हो जाएंगे हमारे, डेड़ सो, निशान वाजी में कुल कुल कितने स्टार हैं, एक, द इसके अधार पर उत्तर देना है, प्रत से बढ़ोर के जोड़ूरम में इसका तरीछा है, बड़ावर इसका सब्ध में इक क्रिकित को देख कर में है. कि 2 star cricket में है और 2 star 13 के में है तो इनकी संख्या बराबर है next question है 34 cricket खेलने वाले बच्चो की संख्या तो cricket में जाईए आप cricket में first वाला ही है हमारे इसमें total 2 star है और 1 star का मान 50 के बराबर है तो total 100 हो जाएंगे तो इसका option हो जाएगा हमारा 3 34 का अगले question पर आते है हमारा बच्चो में सबसे लोगपड़े खेल कौन सा है सबसे लोगपड़ी है मतलब सबसे जादा किसमें star है हमारे निशाने बाजी में कुल 5 star है तो हमारा उत्तर हो जाएगा निशाने बाजी option 2 से होगा फुटबोल खेलने वाले बच्चों की संख्या तो फुटबोल में कितने star है यहाँ पे 3 star है मतलब 150 तो 150 है option में पहला option यह 150 ठीक है अगला है 37 कोशन निशाने बाजी करने वाले बच्चे और किरकेट खेलने वाले बच्चों की संख्या मंतर तो निशाने बाजी में देखिए कितने बच्चे हैं हमारे 250 और किरकेट में कितने हैं 100 तो 250 में से हम 100 घटाएंगे तो हमारा अंतर आ जाएगा देड़ सोगा 250 घटा 100 तो हमारा उतर आ जाएगा option 1 अगला कोशन है यह अलग से दियाए कोशन हमारे चार्ट बाले कोशन खतम हो चुका है कोशन 38 है राविया और अनों ने एक संख्या लिखी 95725 तो यह पिच्चाण में 1725 95725 राविया ने 7 परंगली रखी और अनों नो पर दोनों संख्याओं को इस्थान अमान निकालने पर किसका असन में जाधा होगा तो देखिए राविया ने 7 पर रखी तो 7 का अस्थान अमान हो जाएगा हमारा 700 और अनु ने रखा 9 पे तो 9 का अस्थान अमान हो जाएगा 9 के बाद हमारी 4 संख्याँ है तो हमारा हो गया 90 bạn हम से पूछा है कि दोनों संख्याओं मैंसे किसकर स्थानिय मान जादा होगा तो साफ़ में दिख रहा है कि 70000 और नबे जार में तो बहुत फर्क है तो नबे जार हमारा बड़ा है नबे जार किसका होगा अनु का तो हमारा option दो से हो जाएगा अगला है दीगे संख्याओं का आरोही करम क्या होगा आरोही करम मतलब ascending order बढ़ते वी करम में लगाना है तो बढ़ते वी करम में हमें सबसे पहले छोटी संख्या फिर उससे बड़ी संख्या फिर उससे बड़ी संख्या और अंत में सबसे बड़ी संख्या तो सबसे दिखे आप संख्या दी गई है जो 987, 7889, 8559, 1578, 4579, 1057, तो सबसे चोड़ी संख्या हमारी होगी, इसमें 1057, तो पहले लगा देते हैं, इसके बाद हमारा बच गए, यहां 5000, 7889, 1578, तो यह हमारा सेकिंड पर या जाएगा, अब बच गी हमारी 4 संख्या है, इसमें अब सबसे चोड़ी संख्या होगी हमारी यह 4579, यह भी हो गई, अगली संख्या होगी, तो देखिए हमारे सीक्वेंस, कौन से उप्शन में चल ला है, इसमें, उप्शन नमर एक, तो हमारा उप्शन एक सही हो जाएगा, लास्ट मारी सबसे बड़ी संख्या, 8559, और सुरुवाद सबसे बड़ी संख्या, 1057, तो उप्शन हमारा 1 से होगा, अगले बश्चन पर आते हैं, कौशन नमर 40, आपकी कक्षा की लंबाई 40 मिटर और चोड़ाई 30 मिटर हो, तो आपकी कक्षा क्षित्फल, तो देखिए आपको जो चितर दिखरा होगा, यह आयत की तरह है, तो आयत का आपको सुतर पता ही होगा, चितर फल निकाल लेगा, क्या होता है, लंबाई गुणा में, चोड़ाई, एल इंटू में, बी, तो हमारी लंबाई है 40, 40 गुणा 20, तो 40 गुणा 30, तो हमारा हो जा गई है 1200, अब 1200 देखिए, उप्शन में हमारे 2 हैं, 1200 मिटर है, और 1200 मिटर है, और 1200 मिटर, तो बच्चो मिटर, या वर्ग सेंटी मिटर, जिसमें भी हमारे मिटर दिया है, तो वर्ग मिटर, अगर सेंटी मिटर दिया है, तो वर्ग सेंटी मिटर में निकालते हैं, तो वर्ग जरूराना है, सिर्फ मिटर नहीं आएगा, तो हमारा उप्शन तीन से ही होगा, इसमें बच्चे गर ब्रभड कर देते हैं, दार्वा सो मिटर पर टिक लगा देंगी, तो नहीं, हमें दार्वा सो वर्ग मिटर पर चेटर होनले, तो जब भी भी आप चेटर होनल निखा ले, तो वर्ग का जरुधर में रखेंड़ाब। शिद्यान रखें अगला प्रशन है 41 हमारा राधा का घर दिखाया है इसमें चित्र में और इसमें हमें पूचा है राधा ने मांचित्र पर अपने घर और बस्टेंड की दूरी देखी यह 9897 थी मीटर थी इस दूरी को किलोमेटर में बदलने पर क्या आएगा तो इसके घर और बस्टेंड के दूरी दी है जिसको इसने देखा तो यह 9897 मीटर है तो बच्चो मीटर में दिया है इसे हमें किलोमेटर मदलना है तो आपको पता है कि 1 किलोमेटर में कितने मीटर होते हैं 1000 तो यहाँ पे 9000 तो 9000 का मतलब क्या हो गया 9 किलोमेटर होगे सीधा अब तो पूरा करने के लिए तो इसमें और संख्या जोड़नी पड़ेगी लेकिन फिलाल हमें यह पूछाए किलोमेटर मदलना है तुसको उप्षन एक ठीक होगा 9 किलोमेटर 897 मीटर तो अप्षन एक से होगा अगला परसन देखते हैं निलेश अपने विधाली के लंबाई चोड़ाई माप रहा है अगर विधाली के लंबाई 50 मीटर चोड़ाई 35 मीटर यह लंबाई हमारी 50 और चोड़ाई 35 मीटर है विधाली को 4 ओर से तार लगाने के लिए कितनी चाहिए तो देखिए यहां पर हमें इसका परीमाप ऊछा गया है एक तरह से तो इसके परीमाप हम दो तरीक निकाल सकते हैं चाहे सूतर से निकालनें नहीं तो बहुत आसान है 50 मिटर यहां है तो यहां भी पचास पड़ेगा यह 35 है तो यह भी सामने 35 होगा तो अब चार गो जोड लेजिए 50, 50, 100, 35, 35, 70 तो हमारा अंसर सीधा हो जाएगा 170 मीटर और क्योंकि यहां सिर्फ हमारा सारे उप्शन मीटर में दिये हैं तो इसमें कंफिशनली बात नहीं है लेकिन कभी कभी वर्ग मीटर दे देगा तो हमें वर्ग मीटर सिर्फ हमें 6 फल में निशान लगाना है जो परिमाप निकालते हम यह यह लंबाई बोले तार की तो हमें वर्ग मीटर नहीं लगाना है मीटर यह सेंटिमेटर जो दिया सिर बड़ी और चोटी से छोटी संख्या बनानी है तो हमें देखिए सबसे पहले option में दिया सबसे बड़ी तो सबसे बड़ी क्या बन सकती है बहुत असान है यह हमारे संख्या दिया एक पांच आठ जीरो तो सबसे पहले संख्या पहले के लेते हैं आठ फिर उसे बड़ी बच गई पांच फिर बच गया एक और फिर सुनिये तो यह हमारा उप्शन में देखते कहीं है है जी फॉर्थ उप्शन है और सबसे छोटे क्या बनेगी तो सबसे छोटी देखिए देखिए जीरो को हम लेंगे अगर पहले ले लेंगे तो हमारी तीनों को संख्या हो जाएगी तो हमें एक सुचरवात करना पड़ेगी एक फिर शुनिये फिर पांच फिर आठ तो संख्या होगी तो देखिए पांच फिर पचीस ए फिर इक सो पचीस आए फिर चैसो पचीस को हम फिर पांच से गड़ेंगे तो चैसो पच्चिस और और प्र फिर लाड देखिए तो हमारा उप्शन 4 से हो जाएगा सब्सक्राइब करें तो देखते हैं 935 यह पास में थोड़ा क्योंकि यह दो कदम ही आ गए एक हजार तो यह दस कदम आगे हुए तो देखिए एक हजार पहुँचने के लिए हमें सबसे पास होगा हमारा एक हजार दो तो आप्शन नमबर तीन हमारा सही होगा तो देखिए हमने आज यह 45 कोशन जो हमारा सेंबल लिपर 1 था सेस का स्टेट अटीवमेंट सर्वे का वो सॉल्व कर लिया है मुझे आशा है आप सभी को पूरा पेपर समझ में आया होगा अगर फिर भी आपको कोई प्रिशन समझ में नहीं आ सकता है तो आप हमें कमेंड करके पूछ सकते हैं उसका समधन अवशे किया जाएगा और अन्य पेपर भी हम शिगर अपलोड करेंगे जिसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और शेयर करके रखिए ताकि आगे आने वाली सैंपल पेपर आपको समसे मिल सके धन्यवद